अलो एव्रिवन वेलकम टू फिस्क आज के वीडियो में हम बात करेंगे किस तरह इंट्रेस्ट रेट बनने से स्टॉक मार्केट गिरता है देखिए आपको पहले ही जैसे पता है कि पिछले कुछ वीक में ओल्रेडी मार्केट गिरता था रहा था रश्या यूकरेट के वोर क कि अपने इंट्रेस्ट रेट और उसके बाद एक डहम से काफी गिर गया मार्केट थर्श्ट्डे को भी और फ्राइडे को भी वो रेट रहा अब हम समझते हैं कि इसके क्या कारण हो सकते हैं तो basically इसके दो एक तो जो पूरे मार्केट पर असर पड़ता है और दुसरा जो इस पेसिफिक टाइप के स्टॉक्स पर पड़ता है जैसे बैंकिंच या जैसे बॉन्ड मार्केट है, मनी मार्केट है, या एवडीज का जो मार्केट है, यह सारे अपने आप में काफी अट्रेक्टिव हो जाते हैं, तो इसका मैं आपको एक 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 जामपल जैसे बताता हूँ, सबसे पहले तो एक बॉन्ड है, जिसकी फेस वेल्यू है, वन यानि कि जब वो टर्मीनल वेल्यू, यानि एंड में जब हमें पूरा पैसा इसका वापिस मिलेगा रहता हैं, तो वो वन थाउजन रुपीज होगा, प्लस पर मन्थ आपको 80 रुपीज का कूपन मिलेगा, क्योंकि इसका इंट्रेस रेट है 8%, तो पर येर आपको 80 रुप बंडने से पहले थी, एक हजार पर, इंट्रेस रेट बंडने की वज़े से क्या हुआ, इसकी डिसकांट रेट 8% से 8.4% होगे, और इसकी वज़े से इसकी प्राइज आज की तारीख में, एक हजार से गिरके होगे, 973, यानि 2.64% कम, तो जब कोई चीज 2.5% सस्ती हो जात ही, obviously, in market-like debt, या bonds, तो उसकी वज़े से क्या होगा, कि लोग धीरे-धीरे इस तरह के bonds में invest करने लगते हैं, अपना stock market का पैसा लगागी, जिसके अज़े से stock market का मार्केट कम attractive होता है, और एक तरह से गिरने लगता है, प्लस bond market बढ़ने लगता है, अगर यही bond, दस की ज़ वाला होता, other things are same, तो वो एक हजार से 956 उलपीच तक गिर जाता है, यानि 4.34% का आपको benefit होता, तो आप जैसा समझ सकते हैं, कि जितना long term instrument है, उतना ज्यादा attractive, मतलब long term के investor भी stock market चोड़के bond market की तरफ जाने लगते हैं, इस situation होता है, दूसरी बात करें कि बैंकिंग सब्सक्राइदा उनका यह होता है कि interest rate बढ़ता है, तो banks के अंदर deposits वोगरा है, वो बढ़ता है, लेकिंग जो loan है, एक तो लोग लेना कम करते थे तो उससे business पे impact, क्योंकि आप ज्यादा ब्याजवाला loan देना, लोगों को risk ही लगता है, प्लस, already जो existing loan है, उनके default की chances बढ कर रहे थे, 8% ग्याज दे रहे थे, suddenly interest rate अगर बढ़ा, तो उनको ज्यादा pay करना पड़ेगा, तो उस बज़े से उनका business पे impact परता है, और वो default करने लग जाते है, इंडिविज्वीजन भी जिन्होंने घर ले रखा वगेरा है, वो एसे situation में default करने लग जाते है, जब interest rate क काफी बढ़ता है, तो इन situation में क्या होता है, कि banking के stock और finance stock, interest rate बढ़ने के हिसाब से, लोग यह मान की चलते है, default बढ़ेगा, लोग यह मान के चलते है, loan कम होगा, loan का business, and because of that, उनका stock गिरने लगता है, यह तो हो गई बात कि इसके reasons क्या है, अब हम बात करते है, कि जब market ग करना चाहिए, यह इस से दूर रहना चाहिए, तो सबसे पहले हमें समझना होगा कि क्या यह चीज एक long term persist करेगी, यह एक फेनोमेना होता है, जो सिर्फ उस दिन announce होने के वाज़े से उस short term के लिए होता है, तो देखे, यह चीज long term persist तब करती, जब ज़्यादा लंबे समय अर्बियाई या और सेंट्रल बिंक्स, इंट्रेस्ट रेट बढ़ाती ही रहती है, लेकिन वेशा अभी कुछ है, हम यह पता है कि कोविट गया है, तो कोविट के अंदर ओल्रेडी काफी इंट्रेस्ट रेट कम ही ती, तो चांसे से कि आने वाले टाइम में बढ़े, प्ल इसके वाज़े से क्या हुआ है कि लोन काफी स्कूटनी के बाद दिये जाने लगे, जिससे यह चांसे कम है कि डिफॉल्ट बढ़ेंगे, प्लस सेकेंड चीज यह है कि अल्रेडी जो कमपनीज है, वो कोविट के बाद के एरा में आ चुकी है, तो अब जो मार्केट और एक तरह से ग्रो कर रही है, उसके वाज़े से यह चांसे सकम है कि कोई बिजनेस इस पर इसका नेगेटिव इंपक्ट पड़ेगा, वो ओवर ओर ग्रोथ उनकी काफी अच्छी होगी तो उस वाज़े से वो भी डिफॉल्ट करने के उनके भी चांसे सकम है, प्लस अगर इंफल बहुत ज़्यादा रेट ना बढ़ा है कि मार्केट पे हमें नहीं लगता कि इतना ज़्यादा है, और विकॉस अप देट, क्योंकि आने वाले टाइम में स्टॉक्स और गिरो कर सकते हैं, और एकनोमी गरो कर सकती है, तो डेफिनेटली स्टॉक मार्केट की जो वेल्यू है वो बढ़ेगी, तो ऐसे समय में जो लॉंग टरम इंवेस्ट रहते हैं, जो इंट्रिंसिक वेल्यू को देखके, इंवेस्ट करते हैं, इंवेस्ट करते हैं, इतना ज्यादा फोकस नहीं करते हैं, उनके लिए काफी अच्छा टाइम हो जाता है, मार्केट में एंटर करने क सो हमारा सेजेशन नहीं है कि इसे टाहिं में आप डेफिनेटली जादा से जादा इंवेस्ट करें और अपने एक सफिते में मिल रहें अच्छे इंत्व स्टॉक को डेफिनेटली बाय करें, लॉंग टम तूली, इस वीडियो में इतना ही ता फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज हमें कमेंट करके बता है और इस वीडियो को लाइक करें इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें प्लस हमारे चैनल को भी ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें खुछ भी सब्सक्राइब करें, थैंक यू वेरी मुच